जय हिंद साथियों, एक बार फिर से स्वागत है आपका आपके अपने परिवार update ITI career में। साथियों, मैं आप लोग के साथ एक बार फिर से जुड़ चुका हूं आपके अपने परिवार पे, जहां पे आप लोग के लिए मैं लेकर आया हूं गवर्नमेंट जॉब की एक और नोटिफिकेशन जो कि आप लोग को कहीं ना कहीं जाननी चाहिए। सबसे पहले मैं बता दूं कि ये नोटिफिकेशन जो निकल कर आ रही है ये गवर्नमेंट जॉब की है और ये निकल कर आ रही है ECIL मतलब कि electronics corporation of India limited, जो कि परमाणु ऊर्जा विभाग के तहत आता है, डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी से आता है, जिसमें कि आपको कहीं ना कहीं वैकेंसी देखने को मिलने वाला। तो इस नोटिफिकेशन के साथ हम आप लोगों के साथ जुड़े हैं। हम सबसे पहले बता दें कि हम अभी ECIL के ऑफिशियल वेबसाइट पे, जहां पे आप लोग को लेकर आए हैं और बताने वाले हैं आपको नोटिफिकेशन क्या निकल कर आया है। तो इसमें आपको बताएंगे कि सबसे पहले वही बच्चे इस वीडियो में बने रहें जो कि अगर कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे वर्क करना चाहते हैं। अगर कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे आप काम नहीं करना चाहते हैं तो आपको इस वीडियो को स्किप कर देना चाहिए, क्योंकि ये वैकेंसी जो निकल कर आ रही है गवर्नमेंट जॉब है, बट ये आपको कहीं ना कहीं कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे है। ये ECIL में एक प्रोजेक्ट है जिस पे काम करना है, इसके लिए आप लोग के लिए कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे वैकेंसी निकाली गई है, जिसके लिए ये नोटिफिकेशन जारी किया गया है। आज से ही फॉर्म को फिलअप किया जाएगा और आप लोग कैसे फॉर्म को फिलअप करेंगे, क्या-क्या क्राइटेरिया होना चाहिए, सारी बात हम डिटेल में आपको समझाएंगे। लेकिन अगर आप कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे जॉब नहीं करना चाहते हैं तो आप वीडियो को स्किप कर दें। जो बच्चे कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे काम करना चाहते हैं वही इस वीडियो में बने रहेंगे और उन्हीं को ये वीडियो समझ में आनी चाहिए, ठीक है। अगर जो नहीं चाहते हैं तो वो अपना समय कहीं और लगाएंगे। चलिए पहले हम ये ECIL के ऑफिशियल वेबसाइट पे हैं और यहाँ पे आपको नोटिफिकेशन डाउनलोड करके दिखाते हैं। तो आप यहाँ पर एक स्लाइड देख रहे होंगे चलता हुआ, online application are invited post लिखा हुआ है। आप ये तेज़ी में चल रही है इसलिए हम पढ़ नहीं पाएंगे। आज 30 तारीख के दिन आपको 29 तारीख को ये नोटिफिकेशन जारी किया गया था और ये ऑफिशियल वेबसाइट पे आज देखने को कहीं ना कहीं मिल रहा है। इसमें आपको स्लाइड में देखने को मिलेगा जो कि हम आपको डाउनलोड करके दिखाते हैं और आपको पूरा जानकारी देंगे। तो आप लोग के लिए लिखा गया है, online application are invited for the various post against the ECIL advertisement number 17 2024, ठीक है। इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे एक नोटिफिकेशन डाउनलोड होगा। इस नोटिफिकेशन को हमने डाउनलोड कर लिया है, आपको डाउनलोड करके दिखाते हैं। तो साथियों ये हमारे पास डाउनलोडेड नोटिफिकेशन है जो कि ECIL की तरफ से निकल कर आ रहा है, electronics corporation of India limited, Bharat सरकार परमाणु विभाग की तरफ से। ये कहाँ पे पड़ता है? तो ये तेलंगाना में पड़ता है। ये तेलंगाना की तरफ से आप लोग के लिए कहीं ना कहीं वैकेंसी निकाली गई है। हमने पहले ही बता दिया कि आप ये क्या है, तो ये कॉन्ट्रैक्ट बेसिस है, ठीक है। कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे ये फॉर्म को निकाला गया और ये कॉन्ट्रैक्ट कितने दिनों का है ये भी हम आपको बताएंगे। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं यहाँ पे एडवर्टीजमेंट नंबर की बात कर ले तो सत्रह बट्टे दो सौ दो हज़ार चौबीस लिखा गया है और डेट जो है उनतीस सात दो हज़ार चौबीस, मतलब कि कल के डेट में ये कहीं ना कहीं जारी किया गया था। इसके बाद आपको बताएंगे कि आपका जो वैकेंसी है किस पद के लिए दिया गया या तो कॉन्ट्रैक्ट है कितने दिनों के लिए दिया गया, तो one year contract one year का दिया गया, एक साल का आपको कॉन्ट्रैक्ट दिया गया। लेकिन आपको एक चीज़ और बताया गया, extendable up to four year including the इनिशियल टर्म्स, मतलब कि आपका जो वन ईयर का जो ये कॉन्ट्रैक्ट दिया गया है उसमें आपको चार साल का एक्सटेंड किया जा सकता है, ठीक है, मतलब कि आपके कॉन्ट्रैक्ट को बढ़ाया भी जा सकता है, लेकिन वो इंक्लूडिंग होगा क्या, इनिशियल टर्म्स, मतलब कि पहले साल को उसमें जोड़कर, मतलब कि आपको टोटल अगर बात करें तो एक साल का आपको कॉन्ट्रैक्ट है, अगर और तीन साल बढ़ाया जाता है तो तीन साल के हिसाब से ये कितना हो जाएगा, तो ये चार साल का आपको कहीं ना कहीं देखने को मिल सकता है, ठीक है। इसके बाद आगे बताएंगे आपको कि किस किस पोस्ट के लिए आपको कहीं ना कहीं वैकेंसी दिया गया है। तो पोस्ट स्पेसिफिकेशन, तो पोस्ट के लिए आप देख सकते हैं, तो यहाँ पे दो पोस्टों पे कहीं ना कहीं आपको वैकेंसी दी गई है। अब पोस्ट क्या क्या है तो हम आपको वो समझाने की पहले कोशिश करेंगे। तो यहाँ पे पोस्ट देख सकते हैं आप, एक है जूनियर टेक्नीशियन ऑन कॉन्ट्रैक्ट, मतलब कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे आपको जूनियर टेक्नीशियन के लिए है, और दूसरा है junior technician on contract grade two के लिए, ठीक है। तो दो प्रकार के आपको कहीं ना कहीं वैकेंसी देखने को मिलेगी, कॉन्ट्रैक्ट देखने को मिलेगा, जिसमें आपको क्या बोला गया है, तो आपका फर्स्ट ईयर पेमेंट जो होने वाला है वो फर्स्ट ईयर की बात कर लें तो कंसोलिडेट अमाउंट ऑफ बाईस हज़ार पाँच सौ अट्ठाईस रुपये पर मंथ फर्स्ट ईयर, ठीक है। किसका, तो junior technician on contract basis जो ग्रेड टू वाले बच्चे होंगे, ग्रेड टू के लिए जाएंगे, उनके लिए फर्स्ट ईयर में बाईस हज़ार पाँच सौ अट्ठाईस रहने वाला है। सेकेंड ईयर की बात करें तो वो चौबीस हज़ार कितना रहना है, चौबीस हज़ार सात सौ अस्सी रहने वाला है। और थर्ड ईयर की बात करें, थर्ड और फोर्थ ईयर की, तो सत्ताईस हज़ार दो सौ अंठावन रुपया रहने वाला है। तो ये किसके लिए था, तो ये technician, junior technician contract basis grade level two के लिए। और अगर आप junior technician on contract basis पे जाते हैं तो आपका कितना होने वाला है, बाईस हज़ार चार सौ बारह रुपया आपको पर मंथ, आपको जब तक कॉन्ट्रैक्ट साइन करवाया जाएगा तब तक के लिए, ठीक है। तो ये बातें हैं। और उसके बाद आपको बताया गया है कि आपको इस डिपार्टमेंट की तरफ से toward medical insurance, company PA, TA, TD, paid leave and per extend rules, मतलब कि आपको टीडी टीए दिया जाएगा, पीएफ कटेंगे आपके, इंश्योरेंस होगा आपका मेडिकल, अगर आप कभी भी कोई बीमार होता है तो उसको क्या किया जाएगा, मेडिकली आपको खर्चे दिए जाएंगे, ठीक है। तो ये सारी जानकारी है। उसके बाद आपको दिखाया गया रिजर्वेशन एंड रिलैक्सेशन, तो आपको रिलैक्सेशन कितना दिया गया ये बात भी हम बताएंगे। तो ये relaxation as per government rule दिया गया है, जो कि एस सी एस टी और ओ बी सी वाले बच्चों को दिया जाएगा। तो ओ बी सी वाले बच्चों को तीन साल और एस सी एस टी वाले बच्चों को पाँच साल का कहीं ना कहीं एज रिलैक्सेशन दिया गया है। अब किन किन बच्चों को ये मिलने वाला है ये सारी बातें भी हम बताएंगे, लेकिन इससे पहले आप देख सकते हैं कि आप इसका अप्लाई कैसे करेंगे और आपका सिलेक्शन कैसे होगा, ये बात को आप देख लें। तो आपको बोला गया कि eligible candidate have to apply online by the visiting our website, मतलब कि इस वेबसाइट पे जाके आप ऑनलाइन फॉर्म कर फिलअप कर सकते हैं, वो कि उनतीस तारीख से आपका फॉर्म भराना स्टार्ट हो चुका है, मतलब कल से ही फॉर्म फिलअप हो रहा है और आप आठ आठ दो हज़ार चौबीस तक इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं, ठीक है। अब आपको एलिजिबिलिटी क्या क्या चाहिए उसके बारे में हम आपको बता देते हैं। तो एलिजिबिलिटी आपको चाहिए, उससे पहले आप सिलेक्शन को देख लेंगे कि सिलेक्शन आपका कैसे होने वाला है। कि after applying online successful registration, आपने जब ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन किया उसी टाइम में आपको आपका जो है फॉर्म सबमिट हो जाएगा। और इसके बाद आपका सिलेक्शन जो होगा वो आपका एग्जाम नहीं होगा, इसमें आपको डायरेक्ट आपके मार्क्स बेसिस पे कहीं ना कहीं सेलेक्ट किया जाएगा। लेकिन आपको बोला गया कि रिटन टेस्ट सेंटर के लिए आपको कहीं ना कहीं कॉलम को फिलअप करना है जो कि प्लेस ऑफ पोस्टिंग में आपको दिया जाएगा, मतलब कि प्लेस ऑफ पोस्टिंग आप कहाँ चाहते हैं उसमें रिटन टेस्ट का सेंटर जहाँ पे वहाँ पे आपको प्लेस ऑफ पोस्टिंग देना है, ठीक है। अब आपका सिलेक्शन जो होगा हमने बता दिया कि आपका कोई एग्जाम नहीं होने वाला, एग्जाम नहीं होगा तो कैसे होगा, तो आपके मार्क्स बेसिस पे आपको वन इस टू फोर में आपको सेलेक्ट किया जाएगा। जितने भी बच्चे फॉर्म फिलअप करेंगे उनमें से वन इस टू क्या होगा, वन इस टू फोर में सिलेक्शन होगा और उस सिलेक्शन के बाद आपको कहीं ना कहीं बुलाया जाएगा और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाए जाएंगे, ठीक है। उसमें आपको क्या क्या बताया गया, तो क्वालिफिकेशन आपको क्या रखना चाहिए, तो बीस percent of aggregate percentage in BTech and ITI, मतलब कि ये जो वैकेंसी निकाली गई है कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे बीटेक और ITI वाले बच्चों के लिए निकाली गई है और उनका 20% कम से कम उनके अपने ट्रेड में होना चाहिए, अगर जिस ट्रेड से आपने बीटेक या तो ITI कर रखा है, ठीक है। उसके अलावा आपको बोला गया है कि अगर आप रिलेवेंट एक्सपीरियंस रखते हैं तो रिलेवेंट एक्सपीरियंस क्या क्या होना चाहिए, तो प्रोजेक्ट इंजीनियरिंग ऑन कॉन्ट्रैक्ट उसमें अगर रखें तो आपको 30 नंबर का बेनिफिट मिलने वाला है और 15 मार्क्स का आपको कहीं ना कहीं आपके जो डिग्री है उससे मिलने वाला है। और आपका जो होगा मैंडेटरी एक्सपीरियंस होना चाहिए वो बीटेक या बीई होना चाहिए और उसमें 3 साल का एक्सपीरियंस भी मांगा गया, ठीक है। उसके बाद आप अगर टेक्नीशियन ऑफिसर के लिए करना चाहते हैं तो उसमें बीटेक प्लस बीई या तो 1 ईयर का एक्सपीरियंस मांगा गया है। अगर आप क्या करते हैं junior technician on contract basis grade level 2 के लिए फॉर्म को फिलअप करना चाहते हैं तो आपको ITI plus apprenticeship plus 1 year का एक्सपीरियंस होना चाहिए, तब जाके आप ग्रेड लेवल 2 के लिए जूनियर टेक्नीशियन के लिए फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। और जूनियर टेक्नीशियन के लिए अगर फॉर्म भरना चाहते हैं तो केवल आपके पास ITI और अप्रेंटिसशिप हो तो आप इस फॉर्म के लिए एलिजिबल हैं। टोटल आपका जो होगा, टोटल आपका जो होगा वो 50 मार्क्स का होगा, मतलब कि आपका सिलेक्शन को जो मार्क्स बेसिस रखा जाएगा वो 50 पे रखा गया, ठीक है। तो आपको जनरल कंडीशन की बात बता दें तो candidate should be obtained at the least sixty percent in the B E B Tech, मतलब कि बी ए बी टेक जो अगर किए हुए हैं तो आपको 60% मार्क्स होने चाहिए, तभी आप इसके लिए एलिजिबल हैं। Should pass 2 year ITI program, मतलब कि ITI में 2 साल का आपके पास सर्टिफिकेट होना चाहिए। उसके बाद अपर एज लिमिट की बात करें तो अपर एज लिमिट रखी गई है 33 साल और लोअर एज लिमिट रखी गई है 30 साल। लेकिन एज पर गवर्नमेंट रूल क्या है, एज पर गवर्नमेंट रूल आपको कहीं ना कहीं एज रिलैक्सेशन भी दिया जाएगा, तो इस बात को आप ध्यान रखेंगे कि ओबीसी में आपको 3 साल और एससी एसटी में 5 साल का एज रिलैक्सेशन दिया जाएगा। लेकिन ये वैकेंसी कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे है और कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो आप इस फॉर्म को फिलअप करें, बाकी आप इस फॉर्म को फिलअप ना करें। अगर आप कॉन्ट्रैक्ट बेसिस में इंटरेस्टेड हैं तो आप भर सकते हैं। आपको मैंने इनिशियल पे भी बता दिया कि आपका क्या पेमेंट रहने वाला है, तो ये सारी जानकारी हमने आपके साथ शेयर करी। और ECIL में अगर आप इंटरेस्टेड हैं, एटॉमिक एनर्जी के डिपार्टमेंट में अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। बाकी ये 1 साल का कॉन्ट्रैक्ट है, आप एक्सटेंड किया जा सकता है इसे 3 साल, तो मतलब कि टोटल आप 4 साल समझ सकते हैं इसे। लेकिन जो इंटरेस्टेड है वही इस फॉर्म को फिलअप करेंगे, ये मेरी तरफ से रिकमेंडेशन है। तो आशा करते हैं कि आपको ये नोटिफिकेशन समझ में आई होगी। ये आज से फॉर्म फिलअप करना स्टार्ट हो चुका है, तो आप लोग अगर इंटरेस्टेड है तो फॉर्म को फिलअप करेंगे।
हम आप लोगों के साथ जुड़ेंगे फिर से नए वीडियो में अच्छे जानकारी के साथ। अगर आप लोग के लिए कोई नोटिफिकेशन फिर से निकल कर आती है तो हम फिर से जुड़ेंगे। तो मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखेंगे, हमें इजाज़त देंगे। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।